नमो नारायण। अंक भी कुछ कहते हैं। नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम। प्रेम से, हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। Gurumantra With Daati Maharaj के यूट्यूब के इस चैनल पर अंकों की रहस्यमय दुनिया में आपका स्वागत है। अंक भी बोलते हैं, अंक भी कुछ कहते हैं। अंकों की जादू भरी दुनिया में मूलांक 8 का साल 2021 कैसा रहेगा राशिफल। मूलांक 8 यानी आपकी जन्म तारीख की 8 तारीख, 17 तारीख और 26 तारीख है। तो साल 2021 शिक्षा के दृष्टिकोण से, नौकरी के दृष्टिकोण से, व्यवसाय के दृष्टिकोण से, आर्थिक परिस्थिति और पैसों के दृष्टिकोण से कैसा रहेगा, पारिवारिक दृष्टिकोण कैसा रहेगा, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कैसा रहेगा, ये लेके आपके सामने आ रहा हूं। क्या कह रही है जादू भरी अंकों की दुनिया आपके लिए? क्या बोल रहे अंक आपके लिए? क्या कह रहे अंक आपके लिए? अंक भी कुछ कहते हैं। 2021 का वर्षफल पूरा साल कैसा रहेगा, इस विषय पर आ रहा हूं। 8 अंक वाले जातक जातिकाओं के जो आधिपत्य ग्रह है वो है देवाधिदेव शनिदेव। परिश्रमी, संघर्षी, संघर्ष इनका श्रृंगार होता है मूलांक 8 वालों के लिए। ये हमेशा परिश्रम में विश्वास करते हैं, सेवा में विश्वास करते हैं, एक्टिव रहते हैं। उथल पुथल और परिश्रम से इनका गहरा संबंध होता है। इनके जीवन में कौन सी घटना किस क्षण घट जाए इसका सहज आभास नहीं हो पाता है। 2021 कैसा रहेगा अंक ज्योतिष के अनुसार? तो मूलांक 8 वालों के लिए वर्ष 2021 ठीक रहेगा। मूलांक 8 के सभी लोग बहुत संवेदनशील, गंभीर व्यक्तित्व के स्वामी होते हैं, लेकिन साल 2021 में इस गंभीरता से इन्हें बाहर आना होगा। थोड़ा सा सामाजिक और व्यवहारिक जीवन जीना होगा, हवा के रुख को पहचानना होगा, क्योंकि साल 2021 के प्रारंभ में अनावश्यक मानसिक बेचैनी और तनाव का संकेत थोड़ा सा नजर आ रहा है। कारण क्या है उसके पीछे? अपने पर ध्यान नहीं देना और कामों में डूबा रहना। वैसे साल 2021 आपके लिए बेहतर और सौभाग्यशाली रहेगा, सफलता मिलेगी, मनोआवश्यकताओं की पूर्ति होगी, कार्य बनेंगे, लेकिन थोड़ा सा अपनी ओर भी देखना होगा। आपका जन्म 8 तारीख, 17 तारीख और 26 तारीख को हुआ है। 8, 17 और 26 तारीख में आपका जन्म हुआ है, तो आपका मूलांक 8 हुआ है। और शिक्षा के दृष्टिकोण से साल 2021 विद्यार्थी और युवाओं के लिए मन अनुकूल रहेगा। बुजुर्गों की सलाह और आपकी मेहनत का रंग इस साल अवश्य आपको देखने को मिलेगा। शिक्षा के दृष्टिकोण से परीक्षा परिणाम अनुकूल रहेंगे, इंटरव्यू और प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी और आपका निजी जीवन बड़ा प्रफुल्लित और प्रशंसित और शिक्षा संबंधी संपूर्ण परेशानी से आपको छुटकारा मिलेगा।
जन्म आठ तारीख, सत्रह तारीख और छब्बीस तारीख को हुआ है तो 2021 व्यवसाय, नौकरी, पैसे के दृष्टिकोण से सफल साबित होगा। यदि मूलांक आठ है आपका, तो कैरियर, कारोबार, नौकरी, पैसा के दृष्टिकोण से मूलांक आठ वालों के लिए साल 2021 अच्छा रहेगा। अनावश्यक कर्जों से छुटकारा मिला। नए कारोबारी संबंधों से आर्थिक धनकोष में वृद्धि होगी और कार्य विस्तार का मौका मिलेगा। कार्य संबंधी संपूर्ण परेशानी से मुक्ति मिलेगी। नौकरी संबंधी समस्या का समाधान मिलेगा और कार्य स्थल पर सहकर्मियों का पूर्ण सहयोग और बॉस भी खुश रहेगा। जन्म आठ तारीख, सत्रह तारीख और छब्बीस तारीख है तो साल 2021 में पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से समय आपके लिए ठीक रहेगा। अपनों का साथ मिलेगा, पारिवारिक मसले हल होंगे, जीवन साथी के साथ रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी और किसी को अपना कैसे बनाया जाए ये कला आप, आपसे बेहतर कौन जानता है। निजी संबंधों को लेकर बात आगे बढ़ेगी और विवाह तक पहुंचेगी। संतान प्राप्ति का प्रबल योग बहुत जरूरी है। आप पुरुष हैं तो महिलाओं के साथ इस साल कोई साझेदारी में कार्य नहीं करें और महिला हैं तो पुरुषों के साथ इस साल साझेदारी में कोई कार्य नहीं करें। जन्म आपका आठ तारीख, सत्रह तारीख और छब्बीस तारीख में हुआ है तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अंक ज्योति के अनुसार अंक ज्योति से संकेत दे रही है कि स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से साल 2021 उतार चढ़ाव वाला रहेगा। इस वर्ष आपको अपनी दैनिक दिनचर्या संयमित रखनी है, चिकित्सा में लापरवाही नहीं करनी है, प्रकृति पर ज़्यादा आपको निर्भर रहना है, एलोपैथिक वगैरह से थोड़ा ज़्यादा दूर रहना, प्रकृति समय पे उठना, समय पे खाना, थोड़ा सा घूमना, थोड़ा सा व्यायाम, थोड़ा सा प्राणायाम, थोड़ा सा ध्यान धारणा, समाधि, इस पर आप ज़्यादा ध्यान देंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। नमो नारायण। शिक्षा के दृष्टिकोण, नौकरी, कारोबार, परिवार, पैसा, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से मैंने बात करी। अब मैं बात करूंगा मूलांक आठ, आठ वालों के लिए कि 2021 में कहीं कोई परेशानी है, कोई बाधा है, कोई कष्ट है तो क्या उपाय करें। तो अब मैं मूलांक आठ वालों के लिए उपाय लेके आया हूं। थोड़ी देर आप मेरे साथ रहिए क्योंकि उपाय साधुओं का प्रसाद है। मेरे गुमंतु जीवन में संत महात्मा ने जो दिया मैं आपको बात रहा हूं। यदि किसी भी कारण से देवाधिदेव शनिदेव के अनुकूल फल प्राप्त नहीं हो रहे तो भगवान शिव और हनुमान जी की उपासना करिए। हर रोज, हर रोज लगातार चालीस दिन पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों का तेल का दीपक जलाइए, बहुत लाभ मिलेगा। निर्धन गरीब व्यक्ति को उड़द, लोहा, बेल्ट, पर्स और जूता का दान देंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा। शनिवार दिन मछलियों को उड़द के आटे की गोलियां खिलाना आपके लिए बड़ा लाभकारी रहेगा। आपकी नौकरी में परेशानी है, आपकी दुकान में परेशानी है, कारोबार में परेशानी, कैरियर में परेशानी, परिवार में उठापटक के स्वास्थ्य ठीक नहीं रहा, हर शनिवार को श्रद्धानुसार सरसों का तेल किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। और परेशानियों के निवारण के लिए सुबह शाम जब भी मौका मिले एक माला, दो माला, पांच माला ओम शाम शनिश्चराय नमः ओम शम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करिए, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। ये छोटे छोटे मंत्र हैं, पूजा थी जो मैंने आपको बताई, इनका सहारा लेकर 2021 आप बड़े आराम से सफलता से पार कर सकते हैं। 2021 आपके लिए मंगलमय हो, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। पुनः मेरा निवेदन कि मैं प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूँ, मैं देवज्ञ और सर्वज्ञ भी नहीं हूँ। जितना मैं जानता हूं मैंने अपना अनुभव आपके सामने रखा, मानो न मानो आपकी मर्जी, और सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। कारणवश कोई भी कारण से भूल हो गई हो तो उस भूल की क्षमा मांगते हुए अपनी वाणी में विश्राम दे रहा हूं और संपूर्ण राष्ट्र एनसीआर और दिल्ली के लोगों से कह रहा हूं, पधारिए श्री शनिधाम शनि तीर्थ रसोला फतेहपुर बेरी में, करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि दाती महाराज गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है दाती महाराज, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए, और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें दाती महाराज के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि दाती महाराज के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण, नमो नारायण। अंक भी कुछ कहते हैं।